इलेक्ट्रिक कार अब लोगों की प्राथमिक्ता बनती जा रही है। पेट्रोल के प्रति दिन बढ़ते दाम और सरकार की क्लीन एनरजी ट्रांस्पोर्ट सिस्टम डेवलप करने की कवायद हर ग्राहक को इलेक्ट्रिक कार पर स्विच करने के लिए प्रेरित कर रही हैं, अब इस सेग्मेंट में जापान की टॉप कार कमपनी निसान भारत में अ अभी तक घोशना नहीं की है, लेकिन हाल ही में निसान के एक मॉडल को दिल्ली NCR में स्पोट किया गया है, इस से संकेत मिलता है कि कमपनी जल्द ही अपने अगले इलेक्ट्रिक वीकल को लेकर कोई घोशना कर सकती है, यहाँ पर देखने वाली बात ये होगी, कि क्या स्प निसान की एक कार को हाल ही में दिल्ली NCR में स्वरूप मिश्रा नामक शक्स ने अपने कैमरे में कैद किया, इसी को लेकर रिशलेन ने एक रिपोर्ट प्रकाशत की है कि यह कमपनी की भारत में लॉंच होने वाली अगली कार हो सकती है, इस से पहले भी कई बार निसान इलेक्ट्रिक कार के बारे में कहा जा रहा है कि इसका डिजाइन काफी प्रीमियम होगा, यह अद्वांस्ट ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम, ADAS के साथ साथ कई मौडन फीचर से लेस होगी, कार में 40 किलो वाट आवर्स की लीथियम, आयन बैटरी देखने को मिल सकती है यह एक EM57 बैटरी होगी जो काफी पावरफुल होगी, गाड़ी की रेंज को लेकर कहा जा रहा है कि सिंगल चार्ज में कार 240 किलोमिटर तक की रेंज दे सकती है, इसकी इलेक्ट्रिक मोटर की कैपिसिटी 146 BHP की पावर और 320 अनेम टॉक पैदा करने की बताई गई है निसान की इलेक्ट्रिक कारों में दो तरह के AC चार्ज देखने को मिलते हैं एक 3KW और दूसरा 6KW चार्ज से बैटरी 16 घंटे में चार्ज की जा सकती है और 6KW चार्ज से बैटरी को 8 घंटे में चार्ज किया जा सकता है बहराल देखना है कि Nissan की अपक्मिंग इलेक्ट्रिक कार के बारे में आ रही इन खबरों पर कम्पनी की मुहर कब लगती है Nissan Leaf इलेक्ट्रिक कार के बारे में आपका क्या राय है कमेंड करें है यहां आपको मिलेगी सही जानकारी यहां आपको Android से लेकर iPhone तक, Smart Watch से लेकर DSLR कैमरा तक, Windows से लेकर Macbook तक और Car से लेकर Electric Car तक की खबर मिलती है ऐसी ही जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको मिल जाए हर वीडियो की नोटिफिकेशन वीडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके मोबाइल पर मिल जाए हर वीडियो का नोटिफिकेशन